नमस्कार दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं 20 जनवरी का फर्स्ट एडिटोरियल। और उससे पहले बात करते हैं कि कैसे आप पेड कोर्सेज एक्सेस कर सकते हैं। तो पेड कोर्सेज के लिए आपको ये एप्लीकेशन Ashish Classes डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से। सीधा आप सर्च कर सकते हैं Ashish Classes के नाम से, या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया है, वहाँ से इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें काफ़ी सारे पेड कोर्सेज अभी तक लॉन्च किए जा चुके हैं। उन सभी पेड कोर्सेज में आपको डेमो वीडियोस मिलेंगे, साथ में उनका पीडीएफ उपलब्ध होगा, तो एक बार आप विजिट कर सकते हैं। कुछ ई बुक्स भी यहाँ पे अवेलेबल हैं वोकेबलरी की, वो भी आप देख सकते हैं। साथ ही टेलीग्राम चैनल का लिंक भी है, उसका नाम भी Ashish Classes है, उस पर भी आप कनेक्ट हो जाएं, क्योंकि वहाँ पर आपको क्विजेज मिलते हैं रेगुलर इंटरवल पर, और साथ ही यूट्यूब कम्युनिटी में भी जुड़े, यूट्यूब कम्युनिटी में भी आपको क्विजेज मिलते रहते हैं। ठीक है, आज के एडिटोरियल को स्टार्ट करते हैं और उससे पहले कुछ वर्ड्स जो खास हैं आज के इस सेशन में वो देख लेते हैं। पहला वर्ड है tangle. Tangle का जो प्रयोग हुआ है वो नाउन के रूप में हुआ है। अ डिफिकल्ट और कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन, इसका मतलब है अ डिफिकल्ट और कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन, ये इसका मतलब है। एक मुश्किल या फिर जटिल स्थिति, ये कहा जा सकता है इसे, tangle को। रोल आउट है, ये एक फ्रेजल वर्ब है। इसका मतलब होता है इंट्रोड्यूस करना, या फिर आप इसे कह सकते हो लॉन्च करना, या स्टार्ट करना, बिगिन करना। तो कोई भी प्रोडक्ट मार्केट में पहली बार आप लॉन्च कर रहे हो उसके लिए आप यूज कर सकते हो रोल आउट, या फिर कोई चीज़ को स्टार्ट कर रहे हो उसके लिए भी आप रोल आउट का यूज कर सकते हो। नेक्स्ट है स्नैग। स्नैग नाउन है, इसका मतलब एक डिफिकल्टी होती है, डिफिकल्टी कहा जा सकता है, कॉम्प्लिकेशन कहा जा सकता है, जटिलता। ठीक है, क्रिटिकल होने की स्थिति, बीइंग क्रिटिकल जो होता है ना, उस स्थिति को हम क्या कह सकते हैं, स्नैग। फिर है इनक्लेमेंट। इनक्लेमेंट एडजेक्टिव है, और इनक्लेमेंट का प्रयोग हम जो करते हैं वो जनरली, अ, वेदर के लिए करते हैं। तो वेदर जब को तूफानी हो, स्टॉर्मी वेदर हो, या फिर आप यूँ कहें कि बहुत ही हार्श वेदर हो, अनप्लीजेंट हो, उसे कहा जा सकता है इनक्लेमेंट। बॉइस्चरस भी एक वर्ड होता है इसके लिए, B O I S T E R O U S, boisterous, ये भी इसका सिनोनिम हो सकता है। कंटेंड है वो वर्ब है, इसका मतलब होता है क्लेम करना, दावा करना कहते हैं इसको, तो क्लेम करना, या फिर इसे कहेंगे एवर, एजर्ट, To have your task cut out, ये एक फ्रेज है, तो इसका मतलब होता है to have something difficult to do, कुछ मुश्किल होना करने के लिए, मतलब कोई मुश्किल कार्य अगर आपके पास है करने के लिए तो उसको बोलते हैं to have task, to have your task cut out. Hammer out एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है to reach an agreement, to reach an agreement after, uh, consideration या डिस्कशन, आफ्टर कंसिडरेशन या फिर कहेंगे डिस्कशन, मतलब चर्चा करने के बाद में अगर आप किसी निष्कर्ष तक पहुँचते हैं, किसी हल तक पहुँचते हैं, तो उसे कहा जाएगा क्या, हैमर आउट। तो ये आपका ये सात वर्ड्स, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखिए एडिटोरियल है, उसका टाइटल है Technology tangle. Tangle का मतलब हमने जान लिया, डिफिकल्ट या कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन को बोलते हैं। तो Technology के अंदर जो एक तकनीकी समस्या आ रही है उसको लेकर एडिटोरियल लिखा गया है। अमेरिका के बारे में आर्टिकल है, अमेरिका जो फाइव जी लॉन्च करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन जो, आ, विमान कंपनी है या फिर विमान, आ, जो रेगुलेटर है, एविएशन रेगुलेटर जो है, वो अब यहाँ पे चेतावनी दे रहा है कि अगर आप ऐसा करते हैं तो हम लोग रिशेड्यूल करना पड़ेगा हमारे को, हमारे जो भी, आ, टेक ऑफ करने का शेड्यूल है, या फिर हम कहें कि इस रास्ते से हम नहीं जाने देंगे प्लेन्स को, तकनीकी कुछ खामियां बता रहे हैं क्योंकि तकनीकी, अ, प्रॉब्लम्स यहाँ पे आने वाली है उनको, तो उसी के बारे में एडिटोरियल लिखा गया है, Technology tangle, तकनीकी एक कॉम्प्लिकेटेड समस्या। तो कह रहा है ऑलमोस्ट इलेवन मंथ्स, लगभग ग्यारह महीने, किसके बाद, the United States leading telecommunications companies. अब लीडिंग का मतलब अग्रणी होता है, टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज का, ये टेलीकॉम कंपनीज हैं, ये मोबाइल का, मोबाइल जो डेटा, मतलब जो मोबाइल कंपनीज जैसे हमारे यहाँ वोडाफोन है, जियो है, वैसे अमेरिका की टेलीकॉम कंपनीज की बात कर रहे हैं। तो लगभग ग्यारह महीने के बाद, किसके ग्यारह महीने के बाद कि यूनाइटेड स्टेट्स की जो अग्रणी टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज हैं इन्होंने प्राप्त की या जीती, ये इसकी वर्ब है। बिड्स का मतलब नीलामी होती है, बोली होती है, कितनी, इक्यावन बिलियन डॉलर वर्थ, इतने मूल्य की, इक्यावन सॉरी इक्यासी बिलियन डॉलर के मूल्य की जो नीलामी है उसको इसने विन कर लिया है। Of C band radio spectrum, अब ये तकनीकी वर्ड है, सी बैंड स्पेक्ट्रम का मतलब रेंज होती है, तो ये जो इस, इस, अ, रेंज की जो ये एक नीलामी लगी थी फाइव जी के लिए, उसको इसने जीत लिया। किस लिए, to roll out, roll out का बताया था मैंने अभी आपको, इंट्रोड्यूस करना, स्टार्ट करना, बिगिन करना, लॉन्च करना, ताकि लॉन्च किया जा सके फाइव जी सर्विसेज को, ठीक है। <coughs> उसके 11 महीने के बाद द मच अवेटेड इंट्रोडक्शन, ये बहुत ही मतलब लंबित था, काफ़ी दिनों से इसका इंतजार हो रहा था, तो ये जो इंट्रोड्यूस किया गया इस चीज़ को, hit a major snag, snag का मतलब डिफिकल्टी, तो इसमें एक मुख्य, आप इसको ऑब्स्टेकल भी कह सकते हो, वैसे ऑब्स्टेकल भी इसे कहा जा सकता है। तो इसमें मुख्य व्यवधान आया दिस वीक, किस क्या व्यवधान आया? After the country's leading airlines warned of, जब देश के जो अग्रणी एयरलाइंस है उन्होंने चेतावनी दी। किस बारे में चेतावनी दी? चेतावनी दी कि मैसिव फ्लाइट डिस्ट्रप्शंस, मैसिव का मतलब भारी भरकम, बहुत ही बहुत ज़्यादा फ्लाइट डिस्ट्रप्शन होगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा व्यवधान आएगा फ्लाइट में, if the wireless technology was put into operation. कब? यदि इस वायरलेस Technology को, ये फाइव जी लॉन्च करने की बात जो कर रहे हैं, इस Technology को अगर आपने ऑपरेट कर लिया, मतलब ऑपरेशन में ले लिया, यदि आपने इसको चालू कर लिया तो बहुत सारे यहाँ पे फ्लाइट डिस्ट्रप्शंस आने वाले हैं, ऐसी चेतावनी इनकी थी। स्पेशली विशेष करके अराउंड द नेशंस एयरपोर्ट, ये यूएस के जो एयरपोर्ट्स हैं उसके इर्द गिर्द की बात कर रहा है, वहाँ पे काफ़ी डिस्ट्रप्शंस आएंगे, ये चेताई, चेतावनी इन्होंने दी है। अब देखिए समझने वाली बात यह है कि टेलीकम्युनिकेशन कंपनी जो है, ये सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब है वन, विन की सेकंड फॉर्म है। यूनाइटेड स्टेट्स, चूंकि नाम पूरा यूनाइटेड स्टेट्स है जुड़ा हुआ है, तो अब इसको अगर जीनिटिव केस आपको लगाना है, अगर आपको कनेक्ट करना है एक और नाउन को, तो तरीका ये है कि आप एस के बाद में अपोस्ट्रोफी लगाएं, ठीक है। अच्छा, बिड्स का मतलब नीलामी होती है, बोली होती है, पता ही है आपको। रोल आउट का मतलब इंट्रोड्यूस करना होता है, लॉन्च करना होता है, ये पता है आपको। द मच अवेटेड इंट्रोडक्शन में इंट्रोडक्शन नाउन है, अवेटेड एडजेक्टिव है, मच है डिटर्मिनर है, और मच के बाद में जब आप कोई एडजेक्टिव लगाते हो या फिर, अ, जो भी आपको पार्टिसिपल फॉर्म लगानी हो वो पास्ट पार्टिसिपल लगाते हैं। इसके स्थान पे वेरी अगर होता तो प्रेजेंट पार्टिसिपल लगाते हैं, मतलब आईएनजी फॉर्म लगाते हैं, ठीक है। अब ये जो इंट्रोडक्शन है इसकी वर्ब है वो हिट है, ठीक, तो दो सब्जेक्ट हो गए, दो वर्ब हो गई। इसके बाद में स्नैग है, स्नैग का मतलब ऑब्स्टेकल मान लो, डिफिकल्टी मान लो, समस्या मान लो, कॉम्प्लिकेशन मान लो। लीडिंग एयरलाइंस है, ये सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब वार्न्ड है, किसके बारे में चेतावनी दी उसके लिए ऑफ लगा दिया। मैसिव एडजेक्टिव, मैसिव का मतलब भारी भरकम होता है, बहुत ज़्यादा होता है। द वायरलेस Technology सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब वॉज पुट है, पुट की तीनों फॉर्म सेम होती है, पुट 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 ही होता है, ठीक है। स्पेशली का मतलब पर्टिकुलरली होता है, अराउंड का मतलब इर्द गिर्द को बोलते हैं, तो ये इसका मतलब है। एक बार फिर समझ लीजिए कि यूनाइटेड स्टेट्स की जो लीडिंग टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज हैं, जब उनको इक्यासी बिलियन डॉलर के मूल्य की जो ये सी बैंड रेडियो स्पेक्ट्रम की जो बोली है वो इन्होंने प्राप्त कर ली, कि इसलिए फाइव जी सर्विसेज को लॉन्च करने के लिए, तो जो ये मच अवेटेड इंट्रोडक्शन था इसने हिट किया एक मेजर स्नैग को, मतलब एक बड़ी समस्या इसके सामने आ गई। अ, इस सप्ताह समस्या ये आई कि भी देश की जो लीडिंग एयरलाइंस है, लीडिंग का मतलब अग्रणी होता है, एडजेक्टिव है, तो देश की लीडिंग एयरलाइंस है उन्होंने चेतावनी दी कि भी बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ पे फ्लाइट डिस्ट्रप्शंस देखने को मिलेगा यदि ये वायरलेस Technology को आपने ऑपरेशन में ले लिया, यदि इसको शुरू कर दिया तो। <coughs> विशेष करके व्यवधान कहाँ आएगा, राष्ट्र, इस देश के एयरपोर्ट्स के इर्द गिर्द की बात कर रहे हैं कि यहाँ पे ये समस्या आएगी।
In a compromise on the eve of, on the eve of जो होता है एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है ऑन द ओकेजन ऑफ कह सकते हो, ऑन द ओकेजन ऑफ, या फिर आप इसे कह सकते हो, अ, just prior to something, just prior to something, मतलब किसी चीज के पहले, किसी इवेंट के पहले। तो इन अ कॉम्प्रोमाइज, एक समझौते के रूप में, एक कॉम्प्रोमाइज, और on the eve of the planned roll out on January 19, कि भाई ये उस, अ, पूर्व संध्या की बात है या फिर उससे पहले की बात है कि 19 जनवरी को प्लान्ड रोल आउट होना था, योजनाबद्ध तरीके से इंट्रोड्यूस की जानी थी सर्विसेज। तो एक कॉम्प्रोमाइज के रूप में A T and T and Verizon, अभी कंपनीज हैं, ये अग्री हो गई, ये सहमत हो गए टू डिले इंट्रोडक्शन, कि भाई हम ये जो न्यू वायरलेस सर्विस लॉन्च करने जा रहे थे ना, उसको हम इंट्रोड्यूस थोड़ा लेट कर देंगे, डिले कर देंगे, नियर की एयरपोर्ट्स, कहाँ पर, जो मुख्य एयरपोर्ट्स हैं उसके आसपास जो हैं हम उसके बाद लॉन्च कर देंगे, ये अग्री हो गए। ठीक, तो ऑन द ईव ऑफ का मतलब के पहले है, के पूर्व संध्या पर है। प्लान्ड यहाँ पे एडजेक्टिव का काम करेगा, रोल आउट यहाँ पे नाउन का काम करेगा, वैसे ये फ्रेजल वर्ब है। और ऑन जनवरी 19 जब आप कोई डेट की बात करते हो, जब आप कोई डे की बात करते हो, तो ऑन का प्रयोग किया जाता है तब तक जब तक कि हम उस पर्टिकुलर डेट या उस पर्टिकुलर डे की बात करें। अगर उस डे से लेकर, उस डेट से लेकर आज तक की बात हम करते हैं तो फिर सिंस का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, आगे देखें, द टू मेजर टेलीकॉज कमिटमेंट्स, जो दो मुख्य टेलीकॉम कंपनियां हैं उनकी जो प्रतिबद्धताएं हैं, उनके जो कमिटमेंट्स हैं, नॉट विद स्टैंडिंग का मतलब होता है के बावजूद। नॉट विद स्टैंडिंग को आप यूं कह सकते हो कि ये डेस्पाइट है, या फिर इसका मतलब है इन स्पाइट ऑफ है, इसका मतलब के बावजूद होता है। ये एडवर्ब के रूप में भी यूज किया जा सकता है, <coughs> ये प्रेपोजिशन के रूप में भी यूज किया जा सकता है। तो दो मुख्य जो टेलीकॉम कंपनीज हैं उनके कमिटमेंट्स के बावजूद several domestic and international airlines, several determiner है, इसका मतलब अनेकों होता है, आगे जो नाउन आएगा वो प्लूरल आता है। तो अनेकों ऐसी घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय एयरलाइंस हैं जो कि उड़ान भरती हैं यूएस तक। ठीक है, हैव अनाउंस्ड, इन एयरलाइंस ने क्या कर दिया है, अनाउंस कर दिया, ये इसकी वर्ब हो गई, घोषणा करी है। मेजर रिशेड्यूलिंग, इन्होंने कहा है कि भाई बहुत बड़े स्तर पर हम रिशेड्यूल करना पड़ेगा, टाइम टेबल फिर से बनाना पड़ेगा। As well as the possibility, इन्होंने पॉसिबिलिटी बताई है भी कैंसिलेशन ऑफ फ्लाइट्स, कि कुछ हमें उड़ानें रद्द करनी पड़ेंगी, कैंसिल करनी पड़ेंगी। टू सेवरल डेस्टिनेशंस, वो जो कि कई, अ, डेस्टिनेशंस तक जाती हैं, कई हमारे जो वायुयान हैं कई जगह पे जाती हैं, वो हमें कैंसिल करनी पड़ सकती हैं। साइटिंग, साइटिंग का मतलब हवाला देते हुए। अब साइट को आप कोट, ये इसका सिनोनिम हो सकता है, रेफर इसका सिनोनिम हो सकता है, मेंशन इसका सिनोनिम हो सकता है, मतलब हवाला देना, कोई कारण के रूप में कोई चीज़ को बताना।
है ये प्रेजेंट पार्टिसिपल, तो एक कारण बताते हुए, कारण बताया, कुछ चेतावनी है, कुछ, अ, यहाँ वार्निंग्स हैं from the Federal Aviation Administration, इसको एफ ए ए कहा जाएगा, एफ ए ए की तरफ से, एंड एयरक्राफ्ट मेकर्स, और जो हवाई जहाज बनाते हैं उनकी तरफ से। एयरक्राफ्ट का याद रखिएगा कि सिंगुलर और प्लूरल दोनों सेम होते हैं, ठीक है। <coughs> ये सिंगुलर भी है और ये प्लूरल भी है, दोनों फॉर्म्स में यही काम आता है। दैट एक्यूरेट फंक्शनिंग, क्या वार्निंग्स हैं कि जो एक्यूरेट फंक्शनिंग है, बिल्कुल ठीक जगह तरीके से काम करने के जो तरीका है ऑफ रडार अल्टीमीटर्स। अल्टीमीटर्स होता है जो ऊंचाई मापने का काम करते हैं, आगे इसकी परिभाषा आ जाएगी आगे स्लाइड में। तो रडार, रडार भी एक टेक्नो, एक टूल है, एक टेक्निकल, एक इक्विपमेंट है जिसकी मदद से आप पता लगा पाते हो हवाई जहाज की स्थिति, जो उड़ते हुए हवाई जहाज हैं उनकी स्थिति क्या है, वो रडार कहलाता है। कि एक्यूरेट फंक्शनिंग जो है रडार अल्टीमीटर्स की सम एयरक्राफ्ट, कुछ वायुयानों में, अब देखो सम आ गया फिर भी एयरक्राफ्ट है, प्लूरल इसका एयरक्राफ्ट ही होता है, मे बी अफेक्टेड, ये प्रभावित हो सकते हैं, पैसिव वॉइस है, by the five G radio frequencies, five G के रेडियो फ्रिक्वेंसीज से प्रभावित ये हो सकते हैं, ठीक है। फिर समझिए, जो दो मुख्य टेलीकॉम कंपनीज हैं उनके कमिटमेंट्स उन्होंने किए, कुछ वादे इन्होंने किए, उसके बावजूद अनेकों डोमेस्टिक और इंटरनेशनल एयरलाइंस हैं जो कि यूएस जाती हैं, उन्होंने अनाउंस किया, तो ये इसकी वर्ब है, है now announced. क्या अनाउंस किया कि भी बहुत बड़े स्तर पर हमें रीशेड्यूल करना पड़ सकता है, साथ में यहाँ पे कुछ फ्लाइट्स को हमें कैंसिल भी करना पड़ सकता है जो सेवरल डेस्टिनेशंस तक जाती हैं। इन्होंने हवाला किस बात का दिया, इन्होंने कहा कि भी एफ ए ए भी चेतावनी दे रहा है, साथ में एयरक्राफ्ट मेकर चेतावनी दे रहे हैं। क्या चेतावनी है इनकी तरफ से कि भी एक्यूरेट फंक्शनिंग जो है रडार अल्टीमीटर्स की कुछ एयरक्राफ्ट में प्रभावित हो सकती है। एक्यूरेट मतलब फंक-, मतलब एक्यूरेट फंक्शनिंग हो सकता है कि नहीं हो, ठीक है। आ, क्या, क्या, क्या कारण होगा? कारण होगा फाइव जी रेडियो फ्रिक्वेंसीज, ये कुछ दे रखा है। तो एक्यूरेट फंक्शनिंग की जो वर्ब है वो मे बी अफेक्टेड, ये पैसिव वॉइस, ये स्ट्रक्चर है। यूएस के पहले द है, क्योंकि जिन भी देशों के नाम के साथ रिपब्लिक जुड़ा हुआ रहता है, यूनियन जुड़ा हुआ रहता है, यूनाइटेड जुड़ा हुआ रहता है, वहां पे द लगाना है। यूके से पहले द लगेगा, यूएस से पहले द लगेगा, यूएसएसआर से पहले द लगेगा, यूएई से पहले द लगेगा, अ, आयरिश रिपब्लिक है, रिपब्लिक शब्द जुड़ा हुआ है तो द लगेगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाकी इसमें कुछ खास नहीं था। और ये अफेक्टेड जो है, अफेक्ट वर्ब होती है, इफेक्ट नाउन होती है, वैसे इफेक्ट वर्ब भी होती है, उसका फिर मीनिंग डिफरेंट होगा, ब्रिंग अबाउट होगा, कल के सेशन में हमने देखा था। <clears throat> द अल्टीमीटर्स, अब अल्टीमीटर्स क्या है वो समझाया गया है कि अल्टीमीटर्स क्या करते हैं, वो प्रोवाइड करते हैं, ये प्रोवाइड इसकी वर्ब है इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन अनकाउंटेबल नाउन होता है, याद रखिएगा, इसका प्लूरल नहीं बनता है, याद रखना इसको अनकाउंटेबल नाउन है। अगर प्लूरल नहीं बनता है इसका मतलब इससे पहले ए और एन भी नहीं आता है। तो जो अल्टीमीटर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो सूचना देते हैं किस बारे में, ऑन एयरक्राफ्ट एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड का मतलब हाइट होता है, एल्टीट्यूड का मतलब हाइट, कि कोई हवाई जहाज जो है वो किस हाइट पर उड़ रहा है, ये इंफॉर्मेशन मिलती है किससे, एल्टीमीटर्स से। एन आर आरबीसी के लिए है, ये इसी की वर्ब है, और ये क्रूशियल पार्ट है, ये एक महत्वपूर्ण हिस्सा है किसका, फ्लाइट ऑपरेशंस का। भी जब फ्लाइट उड़ान भरती हैं, मतलब जो हवाई जहाज उड़ान भरती हैं उनको जैसे ऑपरेट किया जाता है, उनका एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है फॉर पायलट्स। किसके लिए, पायलट्स के लिए। पर्टिकुलरली विशेष करके तब की बात कर रहा है जब वो वाइल सीकिंग, वाइल के बाद जब भी वर्ब लगाएं तो सीधा आईएनजी फॉर्म में लगाना है आपको, ठीक है ना। वाइल के बाद जब भी वर्ब लगानी है तो सीधा आईएनजी फॉर्म में लगाना है। कब की बात कर रहा है, जब वो ये चाहें to make low visibility landings in inclement weather. Inclement का मतलब बताया कि तूफानी मौसम अगर है, कोई मौसम खराब है, उस स्थिति में अगर वो कोशिश कर रहे हैं लो विजिबिलिटी लैंडिंग, कि जहां दिखाई कम पड़ रहा है, विजिबिलिटी लो है, वहां पे अगर लैंड करवानी है हवाई जहाज को, तो उस स्थिति में ये बहुत काम के होते हैं अल्टीमीटर्स। तो अल्टीमीटर्स की वह प्रोवाइड भी है, आर भी है। एल्टीट्यूड का हाइट होता है, वाइल के बाद में वर्ब आती है, वो I N G form में आती है। इंक्लेमेंट एडजेक्टिव है, इंक्लेमेंट मौसम के लिए आता है, खराब मौसम के लिए यूज किया जाता है। At the heart of the impasse, impasse का मतलब डेडलॉक होता है, इम्पास का मतलब डेडलॉक होता है, ग्रिडलॉक होता है, है ना, हिंड्रेंस भी हो सकता है, हर्डल हो सकती है, बाधा हो सकती है, रुकावट बाधा को बोलते हैं, ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है। एट द हार्ट ऑफ का मतलब होता है के सेंटर में, तो कह रहा है कि इम्पास, ये जो रुकावट है, ये बाधा है, उसके सेंटर में एक फैक्ट निहित है। फैक्ट की वर्ब यहां पे लाइज है। क्या फैक्ट निहित है? That both the five G services and some flight equipment, कि दोनों चीजें, एक तो फाइव जी सर्विसेज, दूसरा कुछ फ्लाइट उपकरण है, ऑपरेट, ये ऑपरेट करते हैं on the same C band radio spectrum, इसी जो सी बैंड रेडियो स्पेक्ट्रम की बात करी उसी स्पेक्ट्रम पे काम करते हैं, with only the frequency varying, केवल यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का अंतर आता है, वेरिंग का मतलब होता है भिन्न भिन्न होना, अलग अलग होना, केवल फ्रीक्वेंसीज अलग अलग हो सकती है, ठीक है, समझना। अब यहाँ पे at the heart of the impasse lies, ये लाई जो है ये इंट्रांजिटिव वर्ब होती है। ये कैसी वर्ब है? इंट्रांजिटिव वर्ब है, मतलब इसके बाद में ऑब्जेक्ट नहीं लगेगा। लाई की सेकंड फॉर्म ले होती है, थर्ड फॉर्म लेन होती है, ठीक है। अच्छा जी, द फैक्ट की वर्ब है ये, फैक्ट सिंगुलर है तो लाई सिंगुलर है। इम्पास का बता दिया मैंने, रुकावट बाधा होती है। बोथ के साथ में एंड लगता है, ये एंड लगा हुआ है, ठीक है। इक्विपमेंट जो है अनकाउंटेबल नाउन है, इक्विपमेंट का प्लूरल नहीं बनाना है, इक्विपमेंट्स नहीं होगा, ये ध्यान रखना है, बाकी कुछ खास नहीं है। आगे देखिए, the F A A has said, F A A की बात हमने कर ली, एफ ए ए ने कहा है, ये इसकी वर्ब हो गई। क्या कहा है, आप यहाँ पे दैट लगाएं या ना लगाएं कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये अंडरस्टूड है, इसको ड्रॉप किया जा सकता है, ठीक है। That it is working with ultimate altimeter manufacturers के जो अल्टीमीटर बनाते हैं उसके साथ में ये काम कर रही है। टू इवेल्युएट, ये जांचने के लिए, इवेल्युएट मतलब असेस करना, जांचना।
क्या जांचने के लिए? डेटा, जो आंकड़े हैं उनको फ्रॉम द वायरलेस कंपनीज, किन आंकड़े किसके, वायरलेस कंपनीज के द्वारा, टू डिटरमिन ये तय करने के लिए कि how robust, robust का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग, ये जांचने के लिए, ये तय करने के लिए कि कितना, अ, रोबस्ट, कितना स्ट्रॉन्ग हर मॉडल है, हर एक मॉडल अल्टीमीटर का कितना स्ट्रॉन्ग है देखने के लिए। एंड इफ रिक्वायर्ड, और यदि जरूरत पड़ जाए तो ये भी करने की कोशिश कर रही है कि हैव द डिवाइसेस रेट्रोफिटेड, ये हैव पॉजिटिव वर्ब है कि डिवाइसेस जो है रेट्रोफिट कर दिए जाए। रेट्रोफिट का मतलब है मैन्युफैक्चरिंग के दौरान वो फिट नहीं किए गए थे, मैन्युफैक्चर होने के बाद फिट किए जा रहे हैं, उसको बोलते हैं रेट्रोफिट, ठीक है। <coughs> और रिप्लेस्ड, अगर जरूरत पड़े तो डिवाइसेस को, अ, मैन्युफैक्चरिंग के बाद में फिट कर दिया जाए या फिर इनको रिप्लेस कर दिया जाए, ठीक है। एफ ए की वर्ब हैज सेड, इट की वर्ब इज वर्किंग, ठीक है। इवेल्युएट का असेस, रोबस्ट का स्ट्रॉन्ग, ईच मॉडल की वर्ब इज, और ये हैव के साथ थर्ड फॉर्म जो दे रखी है ये पॉजिटिव वर्ब है, किसी से कोई काम करवाने के सेंस में यूज किया जाता है। The fact that the world's largest economy is now faced with, world's largest economy जो है वो अमेरिका के लिए कह रहा है, यूएस के लिए कह रहा है। अब फैक्ट, क्या फैक्ट कि विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था is now faced with, faced with का मतलब है इसका सामना हो रहा है, कन्फ्रंट हो रहा है, ठीक है। तो इसका सामना हो रहा है किससे? The risk of large scale domestic and international air travel disruptions. यहाँ पे खतरा है कि बहुत बड़े स्तर पर घरेलू या अंतर्राष्ट्रीय एयर ट्रैवल डिसरप्शंस हो सकते हैं। यहाँ पे हवाई जहाज, अ, को कैंसिल करना पड़ जाए, रिशेड्यूल करना पड़ जाए, बहुत सारे डेस्टिनेशन जाने वाले हवाई जहाज़ों को रद्द करना पड़ जाए, ऐसी समस्या यहाँ पे आ सकती है। इस समस्या को यूएस फेस कर रहा है एज ए रिजल्ट ऑफ, मतलब इसके परिणाम स्वरूप, किसके परिणाम स्वरूप? The relatively belated roll out of five G telecom services. Relatively का मतलब तुलनात्मक रूप से होता है, तुलनात्मक रूप से काफी देरी से जो ये इंट्रोड्यूस किया गया है फाइव जी टेलीकॉम सर्विसेज को, उसके कारण। तो ये फैक्ट जो है ये पॉइंट करता है, पॉइंट के साथ टू लग रखा है, इशारा करता है किस तरफ? द पेक्यूलियर, पेक्यूलियर का मतलब होता है स्ट्रेंज, या फिर इसका मतलब होता है क्वियर। ये इशारा करता है कुछ अजीब सी समस्याओं के बारे में। समस्या किसकी? यूएस मार्केट की, इंक्लूडिंग जिसमें शामिल है, क्या शामिल है? The particular frequencies allotted there for five G, जो विशेष फ्रीक्वेंसीज वहां पे अलॉट की गई है फाइव जी के लिए, वो उसमें शामिल है। रिपीट कर रहा हूं, फैक्ट की वर्ब पॉइंट्स है, ठीक है। वर्ल्ड्स लार्जेस्ट इकोनॉमी की वर्ब है वो इज है। नाउ यहां पे एडवर्ब ऑफ टाइम है। फेस्ड विद का मतलब इसका सामना होना है, कन्फ्रंट करना है। तो कह रहा है कि ये फैक्ट कि विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था मतलब यूएस का सामना भी हो रहा है उस रिस्क से, वो खतरा सामने है। खतरा क्या है कि बहुत बड़े स्तर पर घरेलू और या अंतर्राष्ट्रीय जो एयर ट्रेवल डिसरप्शंस यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं, किसके कारण? रिलेटिवली बिलेटेड रोल आउट के कारण, मतलब तुलनात्मक रूप से देरी से यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया है फाइव जी टेलीकॉम सर्विसेज को, उसके कारण। तो ये इशारा करता है किस तरफ? कुछ अजीब सी समस्याओं की तरफ। समस्याएं किसकी है? यूएस मार्केट की, और उन समस्याओं में शामिल हैं पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसीज, कुछ विशेष फ्रिक्वेंसीज यहाँ पे अलॉट की गई हैं फाइव जी के लिए, वो भी इसमें शामिल है, उन समस्याओं में शामिल है।
South Korea, China and Japan and several European nations, ये कुछ देश, ठीक है, हैव ऑलरेडी सक्सेसफुल, इन सब के लिए आ रहा है हैव और, uh, रोल्ड आउट, ठीक, have helping verb, rolled out main verb. तो इन देशों ने, साउथ कोरिया है, चाइना है, जापान है और अनेकों यूरोपियन राष्ट्र हैं जिन्होंने पहले ही सफलतापूर्वक फाइव जी सर्विसेज को लॉन्च कर दिया है। And the US telecos have cited, और यूएस की जो टेलीकॉम कंपनियां हैं उन्होंने हवाला दिया है, साइट का बताया मैंने, कोट होता है, रेफर होता है, मेंशन होता है, इन्होंने कारण बताया है the lack of problems in these jurisdiction. Jurisdiction का मतलब न्यायिक क्षेत्र। इन्होंने कहा कि भाई, इनको पूछा भी तुमने लेट क्यों किया, इन्होंने जब लॉन्च कर दिया तो इन्होंने कहा कि भाई इन देशों के अंदर, इन न्यायिक क्षेत्रों के अंदर समस्याएं कम हैं, हमारे यहाँ समस्याएं ज़्यादा है। As evidence, evidence uncountable noun होता है, इसका मतलब इसके बाद में एस नहीं जुड़ेगा, एविडेंसेस नहीं होगा, ठीक है। तो कुछ प्रमाण के रूप में, कुछ साक्ष्य के रूप में इन्होंने कहा कि भाई यहाँ समस्याएं कम हैं, that the F A and airlines need to do more to find solutions, ठीक है। कि कहा कि भाई जो एफ ए और एयरलाइंस है इनको आवश्यकता है, ये इसकी वर्ब है, टू do more कि कुछ ज़्यादा करना है इनको, टू फाइंड सॉल्यूशंस कि इनको हल निकालना है, किस चीज़ का हल निकालना है, deployment of the wireless technology near airports. Deployment का मतलब यहाँ पे लगाना है, अगर कोई व्यक्ति को डिप्लॉय करते हो तो उसको तैनात करते हो, स्टेशन करते हो, तो Technology डिप्लॉय कर रहे हो तो मतलब यूज कर रहे हो, ठीक है। तो इनको आवश्यकता है कि कुछ ज़्यादा काम करें, किसके लिए, हल निकालने के लिए। सॉल्यूशन जिस किसी का भी होगा उसके लिए टू लगेगा। सॉल्यूशन किसका निकालना है कि वायरलेस Technology को एयरपोर्ट्स के नज़दीक लगाने के लिए क्या इनको सॉल्यूशंस निकालना है, उसके लिए अधिक काम करना पड़ेगा। तो <clears throat> इसकी, इन सब की वर्ब तो हैव रोल्ड आउट है, यूएस टेलीकॉम्स की वर्ब हैव साइटेड है, the F A N airlines की वर्ब नीड है, सॉल्यूशंस के साथ टू लगेगा अगर सॉल्यूशन दे रखा है, किस चीज़ का सॉल्यूशन, उसके लिए टू का प्रयोग करेंगे। डिप्लॉयमेंट का मतलब यहाँ पे यूज़ करना है, साइट का मतलब यहाँ पे हवाला देना है, कोर्ट रेफर या मेंशन होता है। जुरिस्डिक्शन, जुरिस्डिक्शन है, ये न्यायिक क्षेत्रों को बोलते हैं। दीज के बाद दे रखा है तो दिस, दैट, दीज और दोज, इनके बाद अगर नाउन आप लगाते हो तो इन्हें कहा जाता है डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। अगर आप इनके बाद नाउन नहीं लगाते हो तो इन्हें कहा जाता है डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। तो ये कुछ डिफरेंस है इनके अंदर। आगे देखिए, the F A on its website has pointed, F A ने अपनी वेबसाइट पर, इट्स सारा पॉजेसिव एडजेक्टिव एफ ए के लिए, <coughs> ये इसकी वर्ब देखो हैज पॉइंटेड, पॉइंट के साथ टू लगेगा, ये बताया था। तो एफ ए ने अपनी वेबसाइट पर पॉइंट किया है, इशारा किया है किस तरफ, the specifics of the proposed F five G roll out in the US, कि यूएस के अंदर जो प्रस्तावित एफ फाइव जी का रोल आउट है, फाइव जी को लॉन्च करने की जो प्रक्रिया है, उसके कुछ विशेष चीजों की ओर इशारा किया है। स्पेसिफिक्स का मतलब कुछ विशेष particular things. With a comparison to the situation, और इसमें तुलना बताई गई है कि भाई इस स्थिति को अगर तुलना करें आप फ्रांस के साथ, तो उसमें और, अ, यूएस में क्या डिफरेंसेस हैं। एंड असर्टेड, असर्ट का मतलब क्लेम करना है, दावा करना है, और दावा किया है that some की डिफरेंसेस पोज चैलेंजेस, कि कुछ महत्वपूर्ण यहाँ पे डिफरेंसेस हैं, कुछ अलग-अलग अंतर हैं जो यहाँ पे चुनौतियां पेश कर रहे हैं। पोज का मतलब होता है रेज करना या कोज करना, रेज करना या कोज करना, मतलब कोई समस्या खड़ी करने के लिए पोज का प्रयोग आप कर सकते हो, ठीक है। तो एफ ए की वर्ब है वो हैज पॉइंटेड है, सम की डिफरेंसेस की वर्ब है वो पोज है, और बाकी यहाँ पे बहुत ही आसान सा था, ढंग से पढ़िए आप, फिर से समझ में आपको आ जाएगा। असर्ट का मतलब दावा करना होता है, एवर कह सकते हो, क्लेम कह सकते हो। आगे देखिए, फॉर वन, किसी के लिए भी, ये इंफेसाइज करने के लिए आता है फॉर वन, किसी के लिए भी। द एविएशन रेगुलेटर, एविएशन का मतलब होता है उड्डयन या फिर इस, अ, एयर, अ, एरोप्लेन के से संबंधित जो होता है उसको एविएशन बोलते हैं। तो एविएशन रेगुलेटर एफ ए ए की बात कर रहा है, तो किसी के लिए भी एफ ए ए जो, ये जो एफ ए ए है ये दावा करता है, कंटेंट का मतलब वही असर्ट है, ये दावा करता है क्या कि planned buffer zones for US airports. पहली बात तो बफर जोन क्या होता है, बफर जोन का मतलब एक लैंड होती है, एक लैंड का पार्ट होता है जो दो जगहों को अलग-अलग करता है, ठीक है, ताकि, अ, अटैक्स अगर हों, दो मान लो कोई दो देश हैं, उनके बीच एक क्षेत्र है जो बफर जोन है, इसका मतलब वो सेपरेट करता है इस देश को इस देश से, ताकि जब कभी, अ, डिफेंस के हिसाब से मान लो कोई अटैक वगैरह ढंग, अ, मतलब ऐसे आसानी से ना हो पाए, उसको रोकने के लिए मान लीजिए उसको बफर जोन, तो सुरक्षा क्षेत्र है ये मान लो, मान लीजिए इसको। <coughs> तो ये कह रहा है कि एविएशन रेगुलेटर का कं-, अ, दावा करता है कि planned buffer zones for US airports, कि यूएस के एयरपोर्ट्स के लिए जो प्लान्ड बफर जोन्स हैं वो क्या करते हैं, वो केवल प्रोटेक्ट करते हैं last 20 seconds of the flight, मतलब फ्लाइट के जो अंतिम 20 सेकंड्स होते हैं वही सुरक्षा दे पाते हैं ये बफर जोन्स। बफर जोन्स की वर्ब है ये प्रोटेक्ट है। जबकि फ्रांस में अगर बात करें तो फ्लाइट के लास्ट 96 सेकंड्स जो हैं वो प्रोटेक्ट किए जाते हैं। ये पैसिव हो गया आर के साथ प्रोटेक्टेड, 96 सेकंड्स की वर्ब है ये आर प्रोटेक्टेड है, ठीक है। From any interruption from 5G signals, किसी भी इंटरप्शन से, कहां से, 5G signal से, तो 5G signal से कोई भी इंटरप्शन ना हो, इस मतलब इंटरप्शन को रोकने के लिए 96 सेकंड्स यहां पे प्रोटेक्ट होते हैं, जबकि यूएस के अंदर अगर बात करें तो केवल और केवल 20 सेकंड्स ही प्रोटेक्ट होते हैं, ठीक है। ऑल्सो साथ ही 5G power levels, 5G जो power levels are lower in France. अब ये फ्रांस से तुलना कर रहा है कि क्या दिक्कतें हैं फ्रांस में, कैसे लॉन्च जल्दी हो गया, कैसे यूएस में लेट हुआ, वो सब डिफरेंसेस यहाँ पे बताए जा रहे हैं। 5G पावर लेवल्स जो है ना वो भी कम है तुलनात्मक रूप से फ्रांस में। With even the planned temporary nationwide lower power levels in the US still expected to be 2.5 times more powerful. तो कह रहा है कि यहां तक कि जो, अ, planned temporary nationwide lower power levels जो हैं यूएस में, जो अस्थायी रूप से पूरे राष्ट्र भर के अंदर लोअर पावर लेवल्स जो हैं यूएस में, वो अभी भी ऐसी संभावना है कि ढाई गुना ज़्यादा है, ढाई गुना ज़्यादा पावरफुल है फ्रांस की तुलना में। बहुत सिंपल सी बात यह है कि 5G पावर लेवल जो हैं फ्रांस में वो लोअर हैं। लोअर है क्यों? डिग्री कंपैरेटिव क्यों लगे कि अमेरिका से तुलना कर रहा है, ठीक है। यहाँ तक कि अगर सबसे कम अगर पूरे राष्ट्र भर में लोअर पावर लेवल्स देखे जाएँ यूएस में, तो वो अभी भी ढाई गुना ज़्यादा है फ्रांस की तुलना में। US president Joe Biden and his administration, US के राष्ट्रपति जो बाइडन और उनका जो प्रशासन है, will have their task cut out. तो उनका एक मुश्किल काम उनके सामने होगा। Have their task cut out का मतलब have something difficult to do, उनके सामने एक मुश्किल काम होगा। In pushing to hammer out, क्या काम होगा? पुश का मतलब ट्राई करना, हार्ड, अ, कोशिश करना, मेहनत करना। काम ये होगा कि हैमर आउट करना है उनको, रिजोल्यूशन मतलब एक, अ, हल निकालना है या फिर एक सॉल्यूशन तक पहुंचना है। हैमर आउट का बताया था मैंने कि to reach an agreement after consideration और डिस्कशन, चर्चा करके, नेगोशिएशन करके अगर आप कोई, अ, एग्रीमेंट तक पहुंचते हैं उसे कहते हैं हैमर आउट। अब यहां पे ऐसे मान लो कि लंबे समय से एक सॉल्यूशन खोजा जा रहा है। सॉल्यूशन किसका? इस इम्पास का, इम्पास इस डेडलॉक का, कि भाई यूएस की कंपनी चाहती है कि 5G सर्विसेज लॉन्च हो जाएं, लेकिन लॉन्च नहीं हो पा रही हैं। कुछ उड-, जो ये एविएशन रेगुलेटर है वो कुछ चैलेंजेस यहाँ पे बता रहा है, कुछ वार्निंग्स दे रहा है। तो ये जो एक इम्पास की स्थिति है उसका सॉल्यूशन निकालने की कोशिश, तो इनके सामने एक बहुत ही मुश्किल काम है। मुश्किल काम ये है कि इनको कोशिश करनी है कि काफ़ी लंबे समय से जो हल नहीं निकल पाया है इस समस्या का, वो हल निकाला जाए। So as to, so as to का मतलब होता है इन ऑर्डर टू, ताकि, इन ऑर्डर टू, इस उद्देश्य से, ताकि क्या हो, ताकि मिनिमाइज किया जा सके, कम किया जा सके एनी फर्दर डिसरप्शन, आगे कोई भी व्यवधान अगर आता है तो उसको कम किया जा सके। To the already pandemic hit global travel, और व्यवधान किसके सामने, कि पहले से ही इस वैश्विक महामारी से के कारण यहाँ पूरे विश्व भर में ट्रैवल और ट्रेड सेक्टर्स के अंदर डिसरप्शंस आ रखे हैं। जो ट्रैवल सेक्टर है और व्यापारिक सेक्टर है वहाँ पे व्यवधान पहले से ही है, और इन व्यवधानों को, इन परेशानियों को आगे कम किया जा सके इसलिए इनको काम करना पड़ेगा। कुछ मुश्किलें इनके सामने हैं, इनको थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तो ये था आज के इस एडिटोरियल में। अब मिलेंगे कल शाम पाँच बजे, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।